शिन्दा हूँ ये तो बस मैं हूँ किस हाल में भी जिन्दा हूँ खाब क्यों देखु वो कल जिस पर मैं शर्मिन्दा हूँ मैं जो शर्मिन्दा हूँ आ तुम भी तो शर्माओगी प्यार मुझे से जो किया तुमने तो क्या पाओगी एक मैं क्या अभी आएंगे दिवाने कितने अभी गुझेंगे महबत के तराने कितने जिन्दगी तुमको सुनाएगी फसाने कितने क्यों समझती हो मुझे भूल नहीं पाओगी प्यार मुझे से जो किया तुमने तो क्या पाओगी मेरे हालात की आधी में विखर जाओगी प्यार मुझे से जो किया तुमने तो क्या पाओगी अविनाश, एक बात बताओ, अगर तुम्हारी हालात अच्छे होते, तुम मुझसे शादी कर लेते। अगर मैं इतने बड़े माबाप की बेटी नहीं होती, तो क्या तुम मुझसे शादी कर लेते। अगर तुम्हें यकीन होता कि मैं इस घर में, इन हालात में अपनी खुशी से तुम्हारे साथ जी लूँगी, तो क्या तुम मुझसे शादी कर लेते। बात सिर्फ यही तु नहीं है नगीता। तो फिर क्या बात है, क्यूं तुम्हें यकीन नहीं होता कि मेरा ये फैसला तुम्हारे साथ इस तरह जिने का किसी जल्दबाजी में नहीं किया गया है। मैं कोई जस्बात की रौ में बहकर नहीं बोल रही हूं। मैंने पिछली दिनो अपने ही घर में अपने ही माबाब के बतलते हुए चेहरे देखें। एक अजनभी की तरह पाया है उन्हें। दम घुटता है वहां मेरा। घबराओ नहीं। मैं खुद कुशी नहीं करूंगी। लेकिन मेरा ये फैसला आखिरी है। जिस दिन तुम्हारे हालात सुधर जाए। जिस दिन तुम्हें यकीन हो जाए कि मैं तुम्हारे साथ साथ, तुम्हारी हमसफर बन के पच्छताऊंगी नहीं उस दिन मुझे बुला लेना, मैं इंतजार करूँगी कीता शादी करोगी मुझसे अभी इस ही वाँ अभी वाँ नो, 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 मैं इस मामले में बिलकुल दखल नहीं दूँगी अरे आप लोग चाहते हैं कि मैं गीता और अविनाश की शादी में गीता की बड़ी बहन या माँ बन जाओं इंपॉसिबल, अरे इस इस अ फ्रॉड कैसे फ्रॉड है यह, क्या आप गीता को अपनी छोडी बैं की तरह प्यार नहीं करती, अपनी बेटी की तरह नहीं चाहती और फिर आपकी रिपोर्ट से ही तो सारा किस्सा शुरू हुआ है कोई गुनाह तो नहीं है, दो बालिक आदमी शादी कर रहे है और आपको करना क्या है, बस आशिरवाद दीजिए और चलती बनिये कैसे दे दूँ, यह कोई खाने का काम है वो होता तो हुल कर लेते देखिए आपको मान ही जाना चाहिए, ना आप रिपोर्ट करती ना उसके डैडी को पता चलता और ना ही और ना ही यह पंगा होता देखिए आपने भी तो कभी शादी की थी अरे पर इस तरह नहीं किसी भी तरह की थी, पर की तो थी और अगर आप नाम आनी तो.. हो सकता है वो डो जान ही देदे क्यों नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है? हैं अरे अरे जिल्दी किरो कहीं य iOSन ता लोôm, कि हौ ही गया हूँ अब आप सब लोग कहते हैं तो ये मैं ना कहती थी ये जरूर मान जाएंगी तुम रेगा आपका हाथ अब आ रहे हैं लोग जुप चुल तो ताजी तरह तो वही नमस्ता जी माता जी को आने में देर हो गी हाँ बहन जी तो मानी नहीं रही थी हमने बड़ी मुश्किल से मना लिया भेन जी, माता जी, ये क्या माम लो हो रहा है? अरे भेन जी हो या माता जी, मतलब तो कन्या दान से हैं, आप दान ले लेजिए जल ले कीजिए, पनी जी, चल लेजिए ओम विश्वानी देवसा वीतर दूरिता निप्वारासुव यदभद्रम् तन्ना आसुव ओम विश्वानी देवसा वीतर दूरिता निप्वारासुव यदभद्रम् भाई हार लाओ भाई हार लाए तुम लो हार लाओ हार लाओ मैं कहा से लाओ हार लाओ हार लाओ हार लाओ ना अरे हार लाओ ना हार लाओ जाके हार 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 लाओ हार लाओ बेवाकूफ मैं लेके आता हूँ भाई जल्दी करो पंडी जी आप शादी आगे बढ़ाईए हार भी आ जाएंगे आगे कैसे बढ़े अभी हार डालना होता है ओ ओ पंडी जी फिलाल ऐसे काम चला लीजिए हार भी आता ही होगा हार अरे हार डालने का एक्शन करो ला हार भी आ जागा डॉलो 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 अरे एक्षिन से काम चल जाता है यार दिख बाई मिठाई लाओ मिठाई लाओ भई तो करे जा रहा है मैं मिठाईले जारू है अच्यार ले कि आ रहा है यार sweet जल्दी आयो अभी आ हार आ गयाirteen गुतियो परना लेख यार crown अब मिठाई ले जारा यह यार आक्षिन से कम चाला ले त ही अ पeremड़ात nächste मरता लकितनावird कर देटान विशादी में अपन्वा दीवाना ऐसे मनमाजी को कुछ मिश्किल है संधाना क्यों आजू आई सुरी, सुरी, सुरी भै देखो, सुहाग रात नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि इस जस्ट अ मैटर अफ कन्वीनियन्स शादिया शाम को होती है और तुम्हारी शादी दिन में हुए, इसलिए तुम सुहाग दिन मुला लो कब से चले भै अब निकल चले मेरा ख्रम, डॉपकरथया रह है हजागत करें, हाँ चलते हैं पर चलते हैं हँ, काफी वक्त हो गया है क्योंते हैं तो पहले पही जाँ है कि चलो अब निकल चले मिरा ख्रम, क्योंनी अ प्मोर क onc थ से खड़े हैं चलो न क्योंत verbessि यां वाइई, विखारे वाविडे! वाईई, विखारे वादा! वादा! Beate! Papa? उपना जिएत्मा करना है दुश्च टूम है कर दू tी — विखारे वादा, यवल्दी मेलें कि इंगर, भूरा भादा, अर नकिन करना थो, गी यह मामी सुलिखिया लगाश कि वादा गहीं बेटी तुम्हें हम पे भरोसा नहीं था हमसे तो कहा हो था हम देख भाल कर लेते पापा अभिनाश से शादी करने के लिए उसे देखने की नहीं समझने की जरूरत थी और मैंने उसे समझ लिया है और अगर इस शादी को हम ना माने तो माननी ना माननी से क्या होता है मामा जो होना था वो तो होई गया